अच्छा रिव्यू चैनल पे आपका स्वागत है। नमस्ते, मैं बउआ।
नमस्कार, मैं हूं raunak और आज के वीडियो के माध्यम से हम सभी थिएटर ओनर्स को यही रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि भैया छोटी फिल्मों को भी चांस दे दिया करो बे। कई छोटे शहर में तो chengiz का शो देखने के लिए दो दिन का इंतजार करना पड़ा। पहले शो के बाद आखिरी शो रात के दस बजे कौन रखता है ब्रो?
माना कि सलमान भाई की पिक्चर आई है, लेकिन इसका मतलब थोड़ी है कि बाकी लोग सिर्फ रगड़ा पेटीस बेचने आए हैं। <laughs> उनको भी दो भैया स्क्रीन। chengiz फाइनली देख ली, भाई ने जो जान निकालने वाली फिल्म बनाई है उससे कोप अप करने में दो दिन लग गए। इसके बावजूद इस फिल्म को पूरे देश में 774 प्लस स्क्रीन मिले हैं,
जिस पर रोज बारह सौ बत्तीस शोज चल रहे हैं। सरप्राइज ये नहीं है कि इसको इतनी कम स्क्रीन कैसे मिली, सरप्राइज ये है कि इसको इतनी भी कैसे मिल गई,
क्योंकि सलमान भाई की पिक्चर ने सारे थिएटर की स्क्रीन थोक के भाव उठा रखी है। उनका बस चलता तो आपकी मोबाइल स्क्रीन भी उठा लेते।
वैसे उठाने से याद आया, मोबाइल उठा के फटाक से उसमें कीवी ऐप डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है इस ऐप का। और इस ऐप की खास बात यह है कि फ्री में इस पे क्विज खिलाया जाता है हर आईपीएल मैच के बाद।
आज भी साढ़े सात बजे और रात को साढ़े ग्यारह बजे हम लोग इस पे लाइव क्विज खेलेंगे, आज भी मतलब संडे को भी,
और मंडे से साढ़े ग्यारह बजे रात को तो मिलेंगे। आपको बस आना है, फ्री में क्विज खेलना है, हजारों रुपए घर ले जाने, और जो सवाल पूछे जाएंगे वो भी उसी मैच से जुड़े हुए, और आंसर सिर्फ येस या नो में आपको देना है।
तो जल्दी से कीवी ऐप को डाउनलोड करो मेरे ब्रो, आगे वीडियो पे आते हैं
और बात करते हैं chengiz की। एक लाइन में रिव्यू करें तो ये वो एफर्ट है जिसको हर छोटी इंडस्ट्री को कभी ना कभी रिस्क तो लेना पड़ेगा। chengiz ने बंगाली इंडस्ट्री की तरफ से वही कोशिश की है। Jeet मदनानी ने कोलकाता की कहानी पूरे भारत में लाने का एक रिस्क लिया है। कुछ लोग इसको केजीएफ की कॉपी भी बता रहे हैं, लेकिन एग्जीक्यूशन स्टेज पर यह फिल्म खेल जाती है। पांच करोड़ के बेहद छोटे से बजट में बनी इस फिल्म ने वो एफर्ट लगाया है जो हम बॉलीवुड में बड़े बजट की फिल्मों से एक्सपेक्ट करते हैं।
कहानी अपने ट्रेलर से अलग नहीं है। उन्नीस सौ सत्तर का टाइम है, ड्रग्स का एक सिंडिकेट है, कई सारे माफिया हैं, फुटबॉल फिक्सिंग है और उसमें एक हीरो, कुछ गाने हैं, खून खराबा है और एक डिसेंट क्लाइमैक्स है।
अब ऐसी फिल्मों की कहानी कहीं ना कहीं प्रेडिक्टेबल होती है, जो ये भी है। Gangster movies tried and tested formula है, थोड़ी बहुत सिमिलैरिटी सब में मिल ही जाती है, लेकिन इस फिल्म की कमियां इसके बजट और लेंथ की वजह से ज्यादा हैं। मेकर्स के हाथ बड़े टाइट रखे गए हैं, जो इसके वीएफएक्स में भी नजर आता है। उसी चक्कर में उन्होंने बहुत कुछ दिखाने की कोशिश की है जो इसकी लेंथ बढ़ा देती है। फिर भी एग्जीक्यूशन को बढ़िया से बढ़िया करने के सारे काम किए गए।
स्क्रीन प्ले टाइट रखा गया है, Niraj Pandey सर की लिखावट है, इस फिल्म को इंप्रेसिव बनाती है वो। लेकिन केजीएफ और पुष्पा जैसी बड़ी बजट की फिल्मों का स्वाद ले चुकी हमारी जनता को इस पिक्चर में कुछ अधूरा सा तो लगेगा ही।
ये ठीक भी है, लेकिन अगर आप गैंगस्टर मसाला फिल्मों के फैन हैं तो ये फिल्म आप वन टाइम वॉच कर सकते हैं। मूवी में कुछ चीजें हमको बढ़िया लगी। एक तो जीजा लोगों की इसमें बड़ी इज्जत की गई है,
फिल्म देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। डबिंग भी बढ़िया है, वहीं फिल्म की कहानी को भी कम बजट में पर बड़े स्केल पर करने की कोशिश की गई है। जैसा कि मैंने बोला डबिंग अच्छी है, मूवी की सपोर्टिंग कास्ट ने भी इस कहानी को जितना हो सके सपोर्ट करने की कोशिश की है।
गाने और बीजीएम भी बढ़िया लगते हैं, लेकिन बस एक ही सवाल है कि फिल्म कमाएगी कितना, क्योंकि इसको हिट होने के लिए आठ से दस करोड़ का कलेक्शन भी काफी है। लेकिन सलमान भाई के आगे खड़ी ये फिल्म सिनेमा स्क्रीन पर कमाई करने के मामले में फिलहाल तो स्ट्रगल कर रही है। फिर भी मंडे से उम्मीद है कि इसका कंटेंट बोलेगा। बंगाली फिल्म इंडस्ट्री के सपने को Jeet दादा ने पूरा करने की जो कोशिश की है वो काबिल तारीफ है, बढ़िया है।
बाकी आपने पिक्चर देखी है नहीं देखी, हमें कमेंट करके जरूर बताना, और डिस्क्रिप्शन में भी चले जाना, कीवी ऐप का लिंक दिया है।
ऐप को अपने फोन में और परिवार में जितने लोग हैं ना सबके फोन में डाउनलोड कर दो, क्योंकि हर आईपीएल मैच के बाद रात को हम लोग इस पे आते हैं, फ्री में आपको क्विज खिलाते हैं और हजारों रुपए जितवाते हैं।
तो डाउनलोड करो कीवी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। जल्दी मिलते हैं यहीं पर एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद।